Hello guys, welcome back to my new videos में बात करेंगे हम NIFTY 50 के बारे में कि किस तरीके से कल की आप प्लानिंग कर सकते हैं मार्केट के अंदर। इंपॉर्टेंट बात यह कि आज हमारा मंथली एक्सपायरी था एंड मार्केट का अगर आप मोमेंटम देखोगे ना तो भैया मार्केट इतना बेकार चला है ना आज के दिन, 24,900 से 25,000 तक भी नहीं पहुंचा आज। अगर आप पूरे दिन की बात करेंगे यानी कि 100 पॉइंट भी मार्केट ऊपर नीचे करके मूव नहीं किया। हमारा आज क्या काम हुआ वो देख लेते हैं और कल की प्लानिंग देख लेते हैं। तो गाइस जाएंगे अपने टेलीग्राम ग्रुप में एंड मैंने आप लोगों को मॉर्निंग में क्या बताया था एक बार ज़रूर देख लेते हैं, ठीक है। मॉर्निंग में व्यू हमारा ये था, ये रहा हमारा निफ्टी बैंक का व्यू, ठीक है। क्या हमें ट्रेड प्लान करना था इक्यावन हज़ार छः सौ के ऊपर, जिधर मार्केट गया ही नहीं एंड तक, लास्ट में 3 बजे के आसपास गया है वहाँ पर। एंड डाउन साइड का व्यू था कि मार्केट हमारा 51,300 के नीचे आ जाए, ठीक है, जो आज हुआ नहीं कायदे से। NIFTY 50 का व्यू था कि मार्केट चौबीस हज़ार नौ सौ के ऊपर आएगा तो ट्रेड प्लान करेंगे और उसके अकॉर्डिंग एक ट्रेड प्लान करी भी थी। NIFTY 50 का ये रहा नौ बज के अठारह मिनट पे, आप देख सकते हैं 130 का एंट्री था, 147 गया था, वन इस टू वन इसमें ईजिली मिला। बैंक निफ्टी का एक ट्रेड दिया, 260 का इसमें प्राइस था, 293 गया, 30 प्लस पॉइंट मिले। और यहाँ पर अगर आप देखोगे, ये हमने आपको बताया भी, Nifty bank till now sideways और टाइम हो रहा था 11। उसके बाद अगर आप देखोगे तो मेंबर्स ने कुछ कुछ खुद से प्रॉफिट किए, कुछ कुछ हमारी ट्रेड से प्रॉफिट किए, बट ओवरऑल आज का दिन उतना खास नहीं रहा है बस, ठीक है। ये बोलना चाहूँगा मैं, आप जाइए टेलीग्राम पर चेकआउट कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम जाएं तो आज कितने ट्रैप बने हैं आपको मैं वो दिखाना चाहता हूँ, रियलिटी चेक, आज कितनी बार लोगों का काटा गया, ठीक है, वो इम्पोर्टेंट है जानना। हमने ट्रेड प्लान की थी यहाँ पे, हमको यहाँ पे इसी कैंडल में वन इस टू वन से ऊपर का मिला, ठीक है। मार्केट अच्छा यहाँ जाना चाहिए था कायदे से, लेकिन मार्केट क्या करता है, ये एक कैंडल लेके आता है ट्रैप करने के लिए। जो लोग सुबह बाइंग किए थे उनका एसएल लेता है, ठीक है, पहला टी वन। Then market क्या करता है, साइडवेज वापस ऊपर जाता है, ठीक है। चाहता तो यहाँ से भी ऊपर चला जाता, लेकिन उसको लोगों को पहले एग्जिट कराना था।
डराना था। इतनी बड़ी रेड कैंडल लाने के बाद ये जो एक रेड कैंडल आई है, ठीक है, ताकि लोग डरें और वापस से एंट्री ना करें, एज सिंपल एज that. क्योंकि यहाँ जो इतनी बड़ी ये विक्स बनी है, इसने कंफ्यूजन क्रिएट कर दिया होगा लोगों के बीच में। ओके, अब नेक्स्ट मार्केट हमारे टारगेट पे नहीं जाता है, ठीक है, जैसे कल चला गया था, आज नहीं गया, हालांकि फाइनली गया है, बट प्रॉब्लम कहाँ है, अगेन साइडवेज, ठीक है, एक बड़ा फॉल आता है, लोगों को इंटरेस्टेड करता है, वापस से धीरे धीरे ऊपर, अगेन एक फॉल आती है कैंडल, वापस से धीरे धीरे ऊपर, अगेन ट्रैप बनाता है मार्केट। कहाँ बनाता है ट्रैप, यहाँ पे देखो मार्केट इस ट्रेंड लाइन पे चल रहा है, ठीक है। अब क्या किया इसने, ब्रेकडाउन किया और ये कैंडल में ट्रैप बनाया, trap number two, trap number one. जो यहाँ पे फिर एग्जिट किया होगा मार्केट में, ब्रेकआउट कैंडल आई है, यहाँ पर कॉल साइड में लोग गए होंगे, अगली कैंडल में अगेन मार्केट नीचे आया है, ठीक है। Then यहाँ पर मैंने अपने मेंबर्स को ट्रेड दिलाई थी एक और, मैंने उनको बोला था कि 50-50 चांस है, अगर मार्केट यहाँ से फॉल करता है तो ये लेवल्स वापस डाउन साइड के आ जाएंगे और एक बढ़िया मूव मिल जाएगा। लेकिन मैंने ये भी बोला था आप चाहो तो वॉच कर सकते हो, because मुझे उतना कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है। क्यों नहीं आ रहा है? Trap number one, trap number two, trap number three, ठीक है। यहाँ पर अगर कॉल साइड वाले ट्रैप हुए हैं ये एरिया में, ठीक है, तो मार्केट को कायदे से नीचे आना चाहिए था, बट मार्केट क्या करता है, अगेन पुट साइड वालों को ट्रैप करता है, ठीक है। यहाँ पे कौन ट्रैप हुआ? Call side. यहाँ पे कौन ट्रैप हुआ? Put side. यहाँ पे कौन ट्रैप हुआ? Call side. यहाँ पे कौन ट्रैप हुआ? Put side. तो again and again and again and again सिर्फ क्या हो रहा है मार्केट के अंदर? ट्रैप, ठीक है। मार्केट में प्राइस एक्शन काम नहीं कर रहा है, आप जैसा सोच रहे हो मार्केट वैसा चल नहीं रहा है। उसके बाद मार्केट देखो फिर ऊपर निकलता है, लोगों को फिर से कॉल साइड में एंट्री करवाता है, यहाँ पे बहुत ही शानदार ब्रेकआउट करता है इस बार, ठीक है। ये कैंडल बहुत ही अच्छी बनी है। यहाँ पे पुट साइड वाले फिर से जो ट्रैप हैं वो एग्जिट करेंगे, तो यहाँ पर अगेन एक कॉल साइड की ट्रेड लेनी चाहिए, लेकिन मैंने फिर कोई काम नहीं कराया और मार्केट देखो अगेन नीचे आ गया, समझ रहे हो। फिर मार्केट ऊपर चला गया। तो क्या हुआ ओवरऑल मार्केट में आज?
कुछ भी नहीं हुआ एंड डिसअपॉइंटिंग है, क्योंकि पूरा दिन बैठने के बाद अगर आप ढंग के ट्रेड नहीं बन, बन मार्केट दे रहा है, then what is the point. ये एक सबसे बड़ा क्वेश्चन है जो पिछले काफ़ी टाइम से चल रहा है कि मार्केट इतना घटिया हो गया है, ऊपर से सेबी के नए रेगुलेशंस आ गए, ऊपर से टैक्सेस इतने बढ़ गए, तो यार कैसे काम हो पाएगा यहाँ पर। एंड जो नए रूल्स आ रहे हैं उसके अकॉर्डिंग भैया भूल ही जाओ, जो पाँच दस हज़ार रुपये लेके करना चाहते हैं शुरुआत, वो तो नहीं हो पाएगा अब रिटेलर्स का। ये बात आप लोग ध्यान रखिए, ठीक है। आपको मिनिमम बीस तीस हज़ार रुपये लाने पड़ेंगे मार्केट में, तब आप यहाँ पर अब सस्टेन कर पाओगे। ये पाँच दस हज़ार वाले लोग अब मार्केट से गायब होने वाले हैं बहुत जल्दी, जो नए रूल्स आने वाले हैं उसके अकॉर्डिंग। अब कल की प्लानिंग क्या है? सिंपल, 25,000 के ऊपर ही कॉल साइड में होगा प्लान। मार्केट ने 3 से 4 बार 25,000 से फॉल कर दिया है, तो जल्दी हमें एक ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है, because market as such fall भी नहीं किया है, ठीक है। मार्केट नीचे जाता है, ऊपर आता है, नीचे जाता है, ऊपर आता है, नीचे आता है, ऊपर आता है। यहाँ पर buyers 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 and ultimately market 25,000 के एकदम क्लोज में खड़ा है, यानी कि बायर्स यहाँ पर थोड़े से स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं। लेट्स सी ट्रैप बनता है वापस से 25,000 के ऊपर या फिर इस बार ब्रेकआउट करके सस्टेन करेगा। सस्टेन करेगा तो ट्रेड बनेगा। अब डाउन साइड की बात करें तो 24,900 के नीचे काम करना है, तो मतलब ये जो 100 पॉइंट का एरिया है ये हमारा रिस्की एरिया बन चुका है, तो यहाँ ट्रेड मत करो। बाकी आप लोग हमारे टेलीग्राम पर जुड़े रहोगे तो आपको सीखने को मिलता रहेगा। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, कमेंट सेक्शन में जो पूछना चाहते हो पूछो, एंड इंपॉर्टेंट है सपोर्ट करो। थैंक यू सो मच। मिलते हैं बैंक निफ्टी के वीडियो में। आज बैंक निफ्टी ने तो और ही धमाका मचाया, चलो जल्दी से दिखाता हूँ मैं आपको।